नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में अब बोलना होगा जोहार, सरकार ने जारी किया आदेश। खतियानी जोहार यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन द्वारा सभी को नमस्कार की जगह जोहार बोलने की घोषणा के बाद सरकार ने अधिसूचना जारी की है। इसके तहत राज्य सरकार द्वारा आयोजित कार्यक्रमों एवं सरकारी समारोहों में अभिवादन के लिए जोहार शब्द का प्रयोग किए जाने की बात कही। इस संबंध में सरकार के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने राज्य के सभी अपर मुख्य सचिव, सभी प्रधान सचिव, सचिव, प्रमंडलीय आयुक्त, विभागाध्यक्ष और डीसी को पत्र भेजकर इसे लागू करने का निर्देश दिया। पत्र के माध्यम से सरकार के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार के सभी कार्यक्रम और समारोह में अभिवादन के लिए सभी जोहार शब्द का प्रयोग करें। साथ ही कहा है कि Jharkhand की पहचान एक जनजातीय बहुल्य राज्य के रूप में है। यहाँ की संस्कृति में जोहार बोलकर लोगों का अभिवादन करने की परंपरा है, जो इस राज्य की विशिष्ट संस्कृति एवं समृद्ध परंपरा को दर्शाता है। Jharkhand में फरवरी शुरू होते ही मौसम करवट ले सकता है। Ranchi समेत राज्य के कई जिलों में 24 घंटे में ही तापमान सामान्य से 6 डिग्री तक नीचे गिर गया है। बता दें, Ranchi में पारा 4 डिग्री गिरा है। इससे तापमान में फिर से उतार चढ़ाव के आसार बढ़ गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार एक फरवरी से सर्द हवा का रुख फिर से Jharkhand की ओर होगा। 31 जनवरी तक न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने के बाद एक फरवरी से इसके गिरने का क्रम शुरू हो जाएगा। पारा तीन से चार डिग्री तक नीचे गिर सकता है। इससे बहुत ही सुबह में कनकनी बढ़ सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक सर्द हवा चलने से 24 घंटे में राज्य के कई हिस्सों में ठंडी बढ़ी है। इससे न्यूनतम तापमान गिरा है। निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण के लिए ग्यारह सौ एक कंपनियाँ ने कराया निबंधन। Jharkhand में निजी कंपनियों में चालीस हजार वेतन वाले पचहत्तर फीसदी पद पर स्थानीय को नौकरी को लेकर विधानसभा की गठित विशेष कमेटी की पहली बैठक सोमवार को हुई। विधानसभा में हुई बैठक में समिति के सभापति नलिन सोरेन, विधायक प्रदीप यादव सहित श्रम विभाग के सचिव और अधिकारी मौजूद रहे। निजी कंपनियों की धीमी गति के खिलाफ विधानसभा की विशेष समिति ने नाराजगी भी व्यक्त की है। सभापति नलिन सोरेन ने बताया कि विधानसभा की विशेष समिति के समक्ष रखे गए रिपोर्ट के मुताबिक अब तक राज्य में ग्यारह सौ एक कंपनियों ने अपना निबंधन कराया, जबकि श्रम विभाग ने करीब पाँच हजार से ज़्यादा कंपनियों के निबंधन नहीं कराए जाने के बाद नोटिस भेजा है। बैठक के दौरान यह तय हुआ है कि समिति के सदस्य दो जिलों गोड्डा और देवघर का तीन दिवसीय दौरा करेंगे। दौरा 10 से 12 फरवरी के बीच तय की गई है।
चार फरवरी को देवघर आएँगे अमित शाह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चार फरवरी 2023 को देवघर आएँगे। देवघर पहुंचकर वे सबसे पहले बाबा बैद्यनाथ मंदिर में बाबा का दर्शन करेंगे। उसके बाद संताल परगना को बड़ी सौगात देंगे। गृह मंत्री श्री शाह जसीडीह इंडस्ट्रियल एरिया में इफको के नैनो खाद कारखाना की आधारशिला रखेंगे। गृह मंत्री के देवघर आगमन के कार्यक्रम की पुष्टि गोड्डा लोकसभा क्षेत्र के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने ट्वीट कर की है। गृह मंत्री विशेष विमान से दिन के लगभग ग्यारह बजे देवघर एयरपोर्ट पर उतरेंगे। वहां से सीधे बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। वहां से श्री शाह देवघर सर्किट हाउस में लंच करेंगे। दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक जसीडीह इंडस्ट्रियल एरिया में इफको के नैनो फर्टिलाइजर प्लांट का शिलान्यास करेंगे। वहीं तीन पंद्रह से चार पैंतालीस तक गृह मंत्री आरके मिशन विद्यापीठ में रहेंगे, जहां वे आरके मिशन के शताब्दी समारोह में कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। Jharkhand में इंटर पास पचास हज़ार विद्यार्थियों को हर साल प्रशिक्षण देगी सरकार। राज्य के पचास हज़ार इंटर पास विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष सरकार व्यावसायिक कोर्स की ट्रेनिंग देगी। इसका प्रस्ताव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तैयार किया है। इसे सीएम छात्र कौशल विकास योजना के नाम से शुरू करने की तैयारी है। इसके तहत विद्यार्थियों को टूल रूम प्रशिक्षण, नर्सिंग, बीपीओ, मल्टीमीडिया और आईटीएस का प्रशिक्षण दिया जाएगा। योजना को वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट में शामिल किया जा सकता है। बता दें, राज्य में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन कक्षा का संचालन किया जाएगा। इस संबंध में भी शिक्षा विभाग ने प्रस्ताव तैयार किया है। पहले वर्ष पच्चीस हज़ार विद्यार्थियों को इससे जोड़ा जाएगा। इसके साथ ही प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए विद्यार्थियों को किताब भी उपलब्ध कराने की योजना है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान बिल फिर राज्यपाल को भेजेगी Hemant सरकार। सरायकेला में खतियानी जोहार यात्रा से सत्ताधारी दल के विधायकों ने सोमवार को ऐलान किया है कि सरकार एक बार फिर उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता का विधेयक Jharkhand विधानसभा से पारित कराएगी। विधायकों ने कहा है कि Hemant सोरेन के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार ने Jharkhand के लोगों के हितों में कई अहम फैसले किए हैं। सरकार आगे भी जनहित में काम करती रहेगी। कहा है कि जो खतियान की बात करेगा वही Jharkhand पर राज करेगा। विधायकों ने राज्यपाल पर भाजपा के इशारे पर काम करने का आरोप लगाया। सरायकेला के भगवान बिरसा मुंडा स्टेडियम में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा के समापन की पूर्व संध्या पर ईचागढ़ की विधायक सविता महतो ने कहा है कि खतियानी जोहार कार्यक्रम में राज्य के लोगों के सुरक्षित भविष्य के लिए सरकार ने महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। भारत जोड़ो यात्रा के समापन में दिखी Jharkhand की जोरदार भागीदारी। कन्याकुमारी से शुरू हुई कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा बारह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेश से होते हुए चार हज़ार अस्सी किलोमीटर की दूरी तय कर जम्मू कश्मीर पहुंची, जहां समापन कार्यक्रम आयोजित किया गया। श्रीनगर के शेरे ए कश्मीर स्टेडियम में भारत जोड़ो यात्रा को लेकर आयोजित रैली में Jharkhand की भी जोरदार भागीदारी दिखी।
समापन समारोह में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, भारत जोड़ो यात्रा के राज्य संयोजक सुबोध कांत सहाय और महागठबंधन की ओर से मंत्री मिथिलेश ठाकुर आदि कई नेताओं ने शिरकत की। राजेश कच्छप का हाथ पकड़कर नर्सों ने लगाई गुहार। सेवानिवृत्तिकरण की मांग को लेकर एनएचएम की अनुबंधित नर्सें और पैरामेडिकल कर्मी 24 जनवरी से आमरण अनशन पर हैं। सोमवार को राजभवन स्थित आमरण अनशन स्थल पर कांग्रेस के खिजरी से विधायक राजेश कच्छप पहुंचे। कांग्रेस के विधायक ने अनशन पर बैठे सभी आंदोलित नर्सों और पारा मेडिकल कर्मियों को भरोसा दिलाया है कि जल्द उनके मिठाई खाने का समय आएगा। बता दें, अनशन पर बैठी एक अनुबंधित नर्स ने राजेश कच्छप का हाथ पकड़कर सेवा अस्थायीकरण की गुहार लगाते हुए कहा है कि क्या आपकी सरकार हमारी सेवा का यह इनाम दे रही है। राजेश कच्छप ने सभी आमरण अनशनकारियों से कहा है कि वह अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और थोड़ा समय दे, जल्द मिठाई खाने का समय आएगा। पारसनाथ पहाड़ी को मुक्त कराने के लिए बिरसा के गांव से उलगुलान। जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने पारसनाथ पहाड़ी पर जैन धर्मावलंबियों द्वारा दखल करने का आरोप लगाया है। इसके खिलाफ उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू में सोमवार को धरना देकर उलगुलान की शुरुआत की, जिसमें भगवान बिरसा मुंडा के वंशज सुखराम मुंडा समेत उलिहातू गांव के ग्रामीण भी शामिल हुए। सुखराम मुंडा ने बताया है कि पारसनाथ पहाड़ी पर संथालियों का मरांग बुरु है, जिससे जैन धर्मावलंबी आदिवासियों को बेदखल करने की कोशिश कर रहे हैं। जैन धर्मावलंबी मरांग बुरु पर अवैध दखल करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ मंदिर बनाने की कोशिश की जा रही है। मार्च में पेश होगा Hemant सरकार का बजट। Jharkhand सरकार मार्च में नए वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए विधानसभा में बजट पेश करेगी। राज्य के आम आदमी को केंद्र में रहकर बनने वाले बजट को अंतिम रूप देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। लिहाजा बजट प्रस्ताव में आम और खास लोगों के सुझाव भी शामिल किए जाएंगे। सरकार हमीन कर बजट के पोर्टल और बजट परिचर्चा के दौरान मिलने वाले सुझावों में सबसे अच्छे सुझावों को शामिल करेगा। धन्यवाद।